Hello friends, welcome to crazy GK trick. दोस्तों, Weekly Current Affairs की सीरीज को आगे बढ़ाते हुए आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे 4 जून से लेकर 10 जून तक के सभी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर को। बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। फ्रेंड्स, अगर आपको देखिए इस वीडियो का पीडीएफ डाउनलोड करना है तो आप Crazy GK Trick की एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिए, वहाँ पर देखिए आपको डाउनलोड करने का ऑप्शन मिल जाएगा। तो चलिए बिना किसी देरी के हम लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। देखिए हमारा पहला क्वेश्चन आता है, फ्रेंच ओपन 2023 के महिला एकल का खिताब इनमें से किसने जीता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किसने जीता है फ्रेंड्स? ईगा स्वेतेक ने देखिए फ्रेंच ओपन 2023 के महिला एकल का खिताब जीता है। यहाँ पर बी आंसर बिल्कुल सही होगा। फ्रेंच ओपन जो है वो साल भर में खेले जाने वाले 4 ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट में से एक है। देखिए साल की शुरुआत में ऑस्ट्रेलिया ओपन होता है, उसके बाद फ्रेंच ओपन, फिर विंबलडन और सबसे लास्ट में होता है यूएस ओपन। फ्रेंच ओपन ऐसा टूर्नामेंट है जिसे मिट्टी के कोर्ट पर खेला जाता है। 2023 के देखिए महिला एकल का खिताब किसने जीता है? ईगा स्वेतेक ने जीता है। ये इनका देखिए तीसरा फ्रेंच ओपन टाइटल है। ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, ईगा स्वेतेक जो है ये एक पोलैंड के खिलाड़ी हैं। पिछले साल भी इन्होंने फ्रेंच ओपन के महिला एकल का खिताब जीता था, ये चीज़ भी आप ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, मिस वर्ल्ड 2023 का आयोजन किस देश में किया जाएगा? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। देखिए भारत में 27 साल बाद मिस वर्ल्ड का आयोजन जो है वो किया जाएगा। इसी साल देखिए गोवा में इसका आयोजन किया जाएगा। भारत ने आखिरी बार 1996 में अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिता की मेजबानी की थी। तो मिस वर्ल्ड 2023 का आयोजन भारत में किया जाएगा। मिस वर्ल्ड 2022 की बात करते हैं तो ये खिताब किसने जीता था? पोलैंड देश की कैरोलिना ब्लावास्का ने। ध्यान रखिएगा इस चीज़ को भी। भारत की तरफ से अभी तक 6 देखिए कंटेस्टेंट ने मिस वर्ल्ड का खिताब जीत रखा है। सबसे पहले 1966 में रीता फरिया ने, 1994 में ऐश्वर्या राय ने, 1997 में डायना हेडन ने, 1999 में युक्ता मुखी ने, 2000 में प्रियंका चोपड़ा और 2017 में सबसे आखिरी में मानुषी छिल्लर ने। ध्यान रखिएगा इस चीज़ को भी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हाल ही में अग्नि प्राइम मिसाइल का परीक्षण कहाँ से किया गया? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स ये भी। भारत की एक नए जनरेशन की देखिए बैलिस्टिक मिसाइल अग्नि प्राइम का देखिए सफल परीक्षण जो है वो डीआरडीओ ने एपीजे अब्दुल कलाम आइलैंड से सफलतापूर्वक किया। कहाँ पर? अब्दुल कलाम द्वीप से। ये आंसर सही होगा। इस मिसाइल को अग्नि पी के नाम से भी जाना जाता है। यह अग्नि सीरीज की देखिए नई पीढ़ी की मिसाइल है जिसकी रेंज जो है वो 1 से लेकर 2000 किलोमीटर तक की है।
यह सतह से सतह पर मार करने वाली न्यूक्लियर कैपेबल मिसाइल हैं। अग्नि सीरीज में यह सबसे छोटी और सबसे हल्की मिसाइल है। यह मिसाइल एक साथ कई टारगेट को तबाह कर सकती हैं। भारत ने 1989 में फ्रेंड्स अग्नि मिसाइल का परीक्षण किया था और उस मिसाइल की मारक क्षमता 700 से 900 किलोमीटर तक की थी और उसे 2004 में सेना में शामिल किया गया था। हाल ही में अभी देखिए अग्नि सीरीज की अग्नि प्राइम मिसाइल का सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया, कहाँ से? अब्दुल कलाम आइलैंड से। संयुक्त राष्ट्र महासभा के 78वें सत्र के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? यह भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के देखिए 78 सेशन के लिए डेनिस फ्रांसिस को देखिए अध्यक्ष के रूप में चुना गया है। संयुक्त राष्ट्र महासभा जो है ये भी संयुक्त राष्ट्र के छह अंगों में से एक हैं। वर्तमान में देखिए इसके सदस्य कितने हैं? 193 हैं। डेनिस फ्रांसिस को चुना गया है संयुक्त राष्ट्र महासभा के 78वें सत्र के अध्यक्ष के रूप में। ये आंसर यहाँ पर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तीसरे खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम की पदक तालिका में कौन सी यूनिवर्सिटी प्रथम स्थान पर रही है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए फ्रेंड्स, तीसरे खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम का आयोजन कहाँ पर किया गया? यूपी में, उत्तर प्रदेश में। और इस बार पदक तालिका में देखिए पंजाब यूनिवर्सिटी जो है वो पहले स्थान पर रही है। पंजाब यूनिवर्सिटी ने देखिए कुल 69 मेडल अपने नाम किए, जिसमें से 26 स्वर्ण पदक हैं। तो यहाँ पर देखिए ए आंसर बिल्कुल सही होगा, पंजाब यूनिवर्सिटी पहले स्थान पर रही है। देखिए खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम के देखिए पहले सीजन का आयोजन जो है वो उड़ीसा में किया गया था, तब भी पंजाब यूनिवर्सिटी जो है वो पहले स्थान पर रही थी। तो दूसरी बार ऐसा हुआ है जब यूनिवर्सिटी गेम्स में पंजाब यूनिवर्सिटी ने देखिए टॉप किया है। दूसरे खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम की बात करते हैं तो फ्रेंड्स उस समय देखिए इसका आयोजन कर्नाटक में किया गया था और जैन विश्वविद्यालय जो है कर्नाटक का वो पहले स्थान पर रहा था। क्लियर? 25 मई से लेकर 3 जून के बीच में देखिए तीसरे खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम का आयोजन जो है वो उत्तर प्रदेश में किया गया। ध्यान रखिएगा पदक तालिका में पंजाब यूनिवर्सिटी पहले स्थान पर रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण के नए महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो फ्रेंड्स हाल ही में देखिए जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के देखिए डायरेक्टर जनरल के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? जनार्दन प्रसाद को। बी आंसर यहाँ पर सही होगा। जनार्दन प्रसाद ने देखिए किनका स्थान लिया है? एस राजू का स्थान लिया है। भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की बात करते हैं तो भारत सरकार के देखिए खान मंत्रालय के अधीन एक कार्यरत संगठन है। इसका कार्य क्या होता है? भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण करना, मतलब जियोलॉजिकल सर्वे करना और उनकी स्टडी करना। क्लियर? इसकी स्थापना कब हुई थी? 1851 में इसकी स्थापना हुई थी। ध्यान रखिएगा हाल ही में अभी जनार्दन प्रसाद को भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण के नए महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। विश्व मौसम विज्ञान संगठन के नए अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? तो फ्रेंड्स डब्ल्यू एम ओ मतलब वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन के देखिए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? संयुक्त अरब अमीरात के मौसम विज्ञानी डॉक्टर अब्दुल्ला अल मंदोस को। यहाँ पर ए आंसर बिल्कुल सही होगा। चार वर्षों के लिए देखिए इन्हें विश्व मौसम विज्ञान संगठन के अध्यक्ष के रूप में चुना गया है। इसी के साथ साथ इंडिया मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट के जो महानिदेशक हैं मृत्युंजय महापात्रा, उनको देखिए विश्व मौसम विज्ञान संगठन का तीसरा उपाध्यक्ष चुना गया है। ये चीज़ भी ध्यान रखिएगा। इंडिया मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट की हमने बात करी भारत मौसम विभाग की, तो देखिए मौसम संबंधी टिप्पणी, मौसम पूर्वानुमान और भूकंप विज्ञान के लिए देखिए ये संस्था जो होती है वो जिम्मेदार होती है। क्लियर? यहाँ पर देखिए डब्ल्यू एम ओ के नए अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? डॉक्टर अब्दुल्ला अल मंदोस को। डब्ल्यू एम ओ की स्थापना कब हुई थी? 1950 में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? तो फ्रेंड्स हर साल 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस जो है वो मनाया जाता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। इस बार की देखिए इस दिवस की थीम क्या थी? बीट प्लास्टिक पॉल्यूशन, ये इस बार की थीम थी। थीम भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। विश्व पर्यावरण दिवस का देखिए उद्देश्य क्या होता है मनाने का? पर्यावरण के प्रति लोगों को जागरूक करना, पर्यावरण को संरक्षित करने के लिए प्रोत्साहित करना। इसी उद्देश्य से हर साल 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस जो है वो मनाया जाता है। पर्यावरण दिवस जो है सबसे पहले देखिए स्वीडन की राजधानी स्टॉकहोम में मनाया गया था। 1972 में संयुक्त राष्ट्र संघ के द्वारा देखिए पर्यावरण संरक्षण पर स्टॉकहोम सम्मेलन का आयोजन किया गया था। यहीं पर ही प्रतिवर्ष 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाए जाने की घोषणा की थी। तभी से हर साल 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। 2023 एशियन अंडर 20 एथलेटिक्स चैंपियनशिप में भारत ने कुल कितने पदक जीते हैं? तो फ्रेंड्स कितने पदक जीते हैं भारत ने? 19 पदक जो है वो भारत ने अपने नाम किए हैं। इस चैंपियनशिप का आयोजन जो है वो कहाँ पर किया गया था? साउथ कोरिया में देखिए 4 जून से लेकर 7 जून के बीच में देखिए इस चैंपियनशिप का आयोजन किया गया। एशियन अंडर 20 एथलेटिक्स चैंपियनशिप का ये 20वां संस्करण था। अगर हम बात करते हैं कि इस चैंपियनशिप की शुरुआत जो है वो कब हुई थी, तो 1986 से देखिए इस चैंपियनशिप की शुरुआत हुई है। इस साल देखिए एशियन अंडर 20 एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2023 में भारत ने कुल 19 पदक अपने नाम किए, जिसमें से 6 गोल्ड, 7 सिल्वर और 6 ब्रॉन्ज मेडल हैं। पदक तालिका में भारत का स्थान कौन सा रहा है? तीसरा स्थान रहा है। पहले स्थान पर ध्यान रखिएगा जापान रहा है और दूसरे स्थान पर चाइना रहा है। इसमें एक इंपॉर्टेंट चीज़ ध्यान रखिएगा, भारत की तरफ से रेजोआना मलिक हीना ने सबसे ज़्यादा 3 पदक जो है वो अपने नाम किए हैं, 2 गोल्ड और 1 ब्रॉन्ज मेडल।
तो ध्यान रखिएगा ये चीज़ भी। देखिए अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है, मध्य प्रदेश के पहली सोलर सिटी के रूप में किसे विकसित किया जा रहा है? तो फ्रेंड्स किसे विकसित किया जा रहा है? सांची को। यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल रायसेन जिले में स्थित सांची जल्द ही मध्य प्रदेश का पहला सौर शहर जो है वो बन जाएगा। सांची एक ऐसा शहर है फ्रेंड्स जो कर्क रेखा पर स्थित है और सूर्य की ऊर्जा को सोखने के लिए बिल्कुल सही है। ऊर्जा एवं नवीनीकरण ऊर्जा विभाग के देखिए प्रमुख सचिव संजय दुबे ने हाल ही में बताया है कि सांची को सोलर सिटी के रूप में विकसित करने का काम जो है वो पूरा हो गया है। इसीलिए देखिए ये काफ़ी ज़्यादा सुर्खियों में रहा है। मध्य प्रदेश की पहली सोलर सिटी के रूप में किसे विकसित किया जा रहा है? सांची को। बी आंसर यहाँ पर सही होगा। सांची की बात करते हैं तो देखिए ये प्रमुख बौद्ध स्मारकों के लिए बहुत ही ज़्यादा प्रचलित हैं। यूनेस्को द्वारा सांची को 1986 में विश्व विरासत स्थल के रूप में घोषित किया था। ये चीज़ भी ध्यान रखिएगा, मध्य प्रदेश में स्थित है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक में पहले स्थान पर कौन सा राज्य रहा है? बड़े राज्यों की यहाँ पर देखिए बात की जा रही है। तो फ्रेंड्स देखिए स्टेट फूड सिक्योरिटी इंडेक्स के पांचवें संस्करण का देखिए हाल ही में अनावरण किया गया, जिसमें देखिए बड़े राज्यों में केरल को देखिए पहले स्थान पर रखा गया, दूसरे स्थान पर पंजाब को और तीसरे स्थान पर रखा गया है तमिलनाडु को। छोटे राज्यों की बात करते हैं तो गोवा को पहले स्थान पर और केंद्रशासित प्रदेशों में जम्मू एंड कश्मीर को पहले स्थान पर रखा गया है। स्टेट फूड सिक्योरिटी इंडेक्स को देखिए भारतीय खाद्य संरक्षा एवं मानक प्राधिकरण के द्वारा जारी किया जाता है। पहली बार इसे 2018-19 में जारी किया गया था। ध्यान रखिएगा बड़े राज्यों में देखिए केरल जो है वो पहले स्थान पर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हाल ही में चर्चा में रहा कवच प्रणाली को किसके द्वारा विकसित किया गया है? तो देखिए कवच प्रणाली जो है काफ़ी ज़्यादा इस बार सुर्खियों में रही। क्यों रही? हाल ही में अभी देखिए उड़ीसा के बालासोर में ट्रेन दुर्घटना हमको देखने को मिली। उस ट्रेन दुर्घटना में कवच प्रणाली जो है वो देखिए काफ़ी ज़्यादा सुर्खियों में देखने को मिली। तो क्या है कवच प्रणाली, इसको हम डिस्कस करते हैं। कवच प्रणाली को देखिए research design and standard organisation द्वारा विकसित किया गया है। कवच प्रणाली में हाई फ्रिक्वेंसी के रेडियो कम्युनिकेशन का इस्तेमाल किया जाता है। इस प्रणाली से रेल पटरियों पर ट्रेनों की टक्कर जैसी दुर्घटनाओं को रोकने में मदद मिलती है। यह प्रौद्योगिकी रेलवे को शून्य दुर्घटनाओं के देखिए अपने लक्ष्य को हासिल करने में मदद करती है। तो हाल ही में अभी उड़ीसा के बालासोर में हुए देखिए रेल दुर्घटना में कवच प्रणाली जो है देखिए काफ़ी ज़्यादा सुर्खियों में रही। किसके द्वारा देखिए इसको डिज़ाइन किया गया है? Research design and standard organisation के द्वारा। नेशनल इंस्टीट्यूशनल रैंकिंग फ्रेमवर्क 2023 के अनुसार भारत का सर्वश्रेष्ठ संस्थान ओवरऑल कैटेगरी में देखिए कौन सा है? इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन भी। तो हाल ही में देखिए अभी एनआईआरएफ रैंकिंग जो है वो जारी की गई, जिसमें भारत का देखिए सर्वश्रेष्ठ संस्था जो है वो किसे घोषित किया गया है? आईआईटी मद्रास को। आईआईटी मद्रास को पहला स्थान दिया गया है। दूसरे स्थान पर देखिए भारतीय विज्ञान संस्थान बेंगलोर को रखा गया है और तीसरा स्थान दिया गया है आईआईटी दिल्ली को।
तो यहाँ पर देखिए आईआईटी मद्रास को पहला स्थान दिया गया, ए आंसर बिल्कुल सही होगा। इसके अलावा देखिए विश्वविद्यालय और रिसर्च की कैटेगरी में भारतीय विज्ञान संस्था बेंगलुरु को पहले स्थान पर रखा गया है। हर साल देखिए केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय द्वारा यह रैंकिंग जो है वो जारी की जाती है। पहली बार 19 सितंबर 2015 को इसको जारी किया गया था। हाल ही में 2023 की देखिए रैंकिंग में आईआईटी मद्रास को पहले स्थान पर रखा गया है। हाल ही में चर्चा में रहा हेलमंद नदी विवाद किन दो देशों से संबंधित है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए बहुत ज़्यादा सुर्खियों में रहा ये। किन दो देशों से संबंधित है हेलमंद नदी विवाद? अफगानिस्तान और ईरान से। हेलमंद नदी के देखिए पानी के बंटवारे को लेकर ईरान और अफगानिस्तान के बीच विवाद जो है अक्सर देखने को मिलता है। दोनों देशों के बीच हेलमंद नदी के पानी को लेकर हाल ही में अभी 27-28 मई को सीमाओं पर देखिए गोलाबारी भी देखने को मिली थी। क्या है देखिए हेलमंद नदी विवाद, इसको हम अच्छे से समझ लेते हैं। 1150 किलोमीटर लंबी हेलमंद नदी जो है ये अफगानिस्तान की देखिए सबसे लंबी नदी है, जो कि पश्चिमी हिंदू कुश पर्वत श्रृंखला से निकलती है। आगे बढ़ती हुई ये रेगिस्तानी इलाकों से बहते हुए दक्षिण पश्चिम दिशा में हामन झील में जाकर गिर जाती हैं। हामन झील जो है ये अफगानिस्तान ईरान सीमा पर फैली हुई है। ईरान और अफगानिस्तान दोनों देशों के लिए ये झील और नदी का पानी जो है वो पर्यावरण और अर्थव्यवस्था दोनों दृष्टि से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इस नदी का पानी जो है वो दोनों देशों के लिए जीवन स्रोत, खेती, रोजगार और इकोसिस्टम के लिए देखिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। यही वजह है कि अफगानिस्तान और ईरान जो है पानी के बंटवारे को लेकर अक्सर टकराते रहते हैं। इसी के साथ साथ अफगानिस्तान द्वारा देखिए हेलमंद नदी पर बनाया गया कमाल खान बांध भी देखिए इस विवाद का मुख्य कारण माना जा रहा है। ईरान मौसम विज्ञान संगठन के देखिए मुताबिक अगर हम बात करें तो ईरान में 97% देश का हिस्सा जो है किसी न किसी तरह देखिए सूखे का सामना कर रहा है, जबकि दूसरी तरफ अफगानिस्तान जो है वो लगभग 80% देखिए सूखे की मार को झेल रहा है। यही कारण है कि इनके हेलमंद नदी के देखिए पानी को लेकर विवाद हमको अक्सर देखने को मिलता है। तो ध्यान रखिएगा अफगानिस्तान और ईरान देश से संबंधित है हेलमंद नदी विवाद। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हाल ही में किस राज्य में लेवेंडर उत्सव जो है वो मनाया गया? किस राज्य में मनाया गया? देखिए फ्रेंड जम्मू कश्मीर में। केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंह ने देखिए जम्मू कश्मीर के भद्रवाही घाटी में लेवेंडर उत्सव का देखिए आयोजन किया। इस उत्सव का उद्देश्य जो है वो लेवेंडर की खेती को बढ़ावा देना है। देखिए लेवेंडर की खेती को बढ़ावा देना जो है ये बैंगनी क्रांति के अंतर्गत आता है। विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्रालय के माध्यम से अरोमा मिशन के तहत लेवेंडर की खेती को बढ़ावा देकर बैंगनी क्रांति की योजना जो है वो बनाई गई है। इस मिशन के तहत जम्मू कश्मीर के डोडा जिले में पहली बार किसानों को मुफ्त में लेवेंडर के पौधे भी देखिए प्रोवाइड किए गए हैं। डोडा जिले के युवाओं की आय के स्रोत को बढ़ाने के लिए भी लेवेंडर की खेती को बढ़ाया जा रहा है। तो फ्रेंड्स ध्यान रखिएगा हाल ही में लेवेंडर उत्सव जो है ये कहाँ पर सेलिब्रेट किया गया है? जम्मू कश्मीर में।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस 2023 की थीम क्या है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। देखिए, हर साल 7 जून को विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस जो है वो मनाया जाता है। वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे 2023 में देखिए इस दिवस की थीम क्या थी? फूड स्टैंडर्ड्स सेव्स लाइव्स। ध्यान रखिएगा इसको, यहाँ पर ए आंसर बिल्कुल सही होगा। यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने 20 दिसंबर 2018 को फूड सेफ्टी डे मनाने का फैसला किया था। तभी से लेकर देखिए हर साल 7 जून को विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस जो है वो मनाया जाता है। पहली बार देखिए वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे कब मनाया गया था? 2019 में मनाया गया था। ध्यान रखिएगा इस चीज़ को भी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय साहित्य सेतु सम्मान 2023 किसे प्रदान किया गया है? तो फ्रेंड्स, लंदन के हाउस ऑफ कॉमन्स में आयोजित अंतर्राष्ट्रीय साहित्य सेतु सम्मान 2023 से मध्य प्रदेश के हेमलता शर्मा को देखिए सम्मानित किया गया है। इन्हें देखिए भोली बेन के नाम से भी जाना जाता है। ये सम्मान जो है भोली बेन को देखिए उनकी हिंदी और मालवी संस्कृति और साहित्य के विकास के लिए किए जा रहे काम के लिए प्रदान किया गया है। तो ध्यान रखिएगा 2023 अंतर्राष्ट्रीय साहित्य सेतु सम्मान किसे दिया गया? हेमलता शर्मा को। देखिए फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन आता है, सूरीनामा का सर्वोच्च नागरिक सम्मान Grand Order of the Yellow Star से किसे सम्मानित किया गया है? तो फ्रेंड्स किसे सम्मानित किया गया है? भारत के राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को। ये आंसर यहाँ पर सही होगा। सूरीनामा के 3 दिवसीय की देखिए राजकीय यात्रा के दौरान राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को सूरीनामा के सर्वोच्च नागरिक सम्मान Grand Order of the Yellow Star से सम्मानित किया गया है। यह पुरस्कार को देखिए प्राप्त करने वाली राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू पहली भारतीय हैं। सूरीनामा के राष्ट्रपति द्वारा देखिए इन्हें सम्मान दिया गया। सूरीनामा देखिए दक्षिण अमेरिका महाद्वीप में स्थित एक देश है जिसकी राजधानी क्या है? पेरामारिबो। देखिए फ्रेंड्स, हाल ही में अभी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को भी अलग-अलग देशों के देखिए सर्वोच्च सम्मान से सम्मानित किया गया है, जैसे कि फिजी के सर्वोच्च सम्मान Companion of the Order of Fiji से, पापुआ न्यूगिनी के सर्वोच्च सम्मान Companion of the Order of Logohu से। ये चीज़ भी आप ध्यान रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। चर्चा में रहा नोवा ककोवका बांध किस देश में स्थित है? किस देश में स्थित है फ्रेंड्स? ये यूक्रेन में स्थित है। यूक्रेन ने देखिए हाल ही में रूसी सेना पर दक्षिणी यूक्रेन के सब नोवा ककोवका बांध को देखिए उड़ाने का आरोप लगाया है, जिसके बाद यूक्रेन पर देखिए महाप्रलय का खतरा जो है वो मंडरा रहा है। नोवा ककोवका बांध जो है ये देखिए यूक्रेन की सबसे बड़ी नदी नीपर नदी पर बना हुआ है। इस बांध को 1956 में तैयार किया गया था, जिससे हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी जो है वो तैयार की जाती है। तो हाल ही में देखिए इस बांध को उड़ाने का आरोप जो है वो लगाया गया है, जिसकी वजह से देखिए ये बांध जो है सुर्खियों में रहा। ध्यान रखिएगा किस देश में स्थित है? यूक्रेन में। और किस नदी पर है ये भी ध्यान रखिएगा, नीपर नदी पर है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हाल ही में भारत की पहली अंतर्राष्ट्रीय क्रूज सेवा भारत और किस देश के मध्य प्रारंभ की गई? तो फ्रेंड्स, भारत और किस देश के मध्य? श्रीलंका के मध्य। केंद्रीय बंदरगाह जलमार्ग मंत्री सर्बानंद सोनोवाल ने चेन्नई और श्रीलंका के बीच देखिए पहले अंतर्राष्ट्रीय क्रूज पोत एमवी एक्सप्रेस को हाल ही में देखिए हरी झंडी दिखाकर शुरू किया है। इसी के साथ साथ चेन्नई बंदरगाह पर देखिए 17 करोड़ रुपए की लागत से स्थापित एक अंतर्राष्ट्रीय क्रूज पर्यटन टर्मिनल का भी उद्घाटन किया है। इस क्रूज सेवा का देखिए मुख्य उद्देश्य क्या है? क्रूज पर्यटन को बढ़ावा देना और समुद्री व्यापार को भी बढ़ावा देना। ध्यान रखिएगा, भारत की पहली अंतर्राष्ट्रीय क्रूज सेवा जो है वो भारत और श्रीलंका के मध्य प्रारंभ की गई। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, डच विज्ञान का सर्वोच्च सम्मान स्पिनोजा प्राइज से किसे सम्मानित किया गया है? तो फ्रेंड्स, भारतीय मूल के वैज्ञानिक जायता गुप्ता को डच विज्ञान में सर्वोच्च सम्मान स्पिनोजा पुरस्कार से हाल ही में सम्मानित किया गया है। ये सम्मान जो है जायता गुप्ता को देखिए उत्कृष्ट और अग्रणीय कार्यों के लिए दिया गया है। इस पुरस्कार को डच नोबेल पुरस्कार के नाम से भी जाना जाता है। यह पुरस्कार डच अकादमिक क्षेत्र में सर्वोच्च पुरस्कार है। हाल ही में ध्यान रखिएगा, जायता गुप्ता को डच विज्ञान का सर्वोच्च सम्मान स्पिनोजा पुरस्कार देखिए दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, नंद बाबा दुग्ध मिशन योजना का संबंध किस राज्य से है? तो फ्रेंड्स किस राज्य से है? उत्तर प्रदेश से। उत्तर प्रदेश को देखिए दुग्ध विकास और दुग्ध उत्पादन के क्षेत्र में अग्रणीय राज्य बनाने के लिए राज्य सरकार ने 1000 करोड़ रुपए की लागत से नंद बाबा दुग्ध मिशन योजना जो है वो शुरू करी है। इस योजना के माध्यम से राज्य के किसानों को दूध की अच्छी कीमत प्रदान की जाएगी, साथ ही उनकी आर्थिक स्थिति में भी सुधार किया जाएगा। पशुपालन के साथ साथ किसानों को भूमि की उपज बढ़ाने के लिए कृषि यंत्र खरीदने पर भी 50% सब्सिडी जो है वो प्रदान की जाएगी। तो ध्यान रखिएगा, नंद बाबा दुग्ध मिशन योजना किस राज्य से संबंधित है? उत्तर प्रदेश से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, विश्व महासागर दिवस कब मनाया जाता है? तो हर साल 8 जून को देखिए विश्व महासागर दिवस वर्ल्ड ओशन डे जो है वो मनाया जाता है। इसका मुख्य उद्देश्य क्या है? महासागरों के महत्व और समुद्री संसाधनों के संरक्षण और संरक्षण के महत्व के बारे में लोगों को जागरूक करना। 2023 में वर्ल्ड ओशन डे की थीम क्या थी? Planet ocean tides are changing. ये देखिए वर्ल्ड ओशन डे 2023 की थीम थी। 8 जून को मनाया जाता है विश्व महासागर दिवस। हाल ही में कितने देश संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के अस्थायी सदस्य चुने गए हैं? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो कितने देशों को संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के अस्थायी सदस्य के रूप में चुना गया है? 5 देशों को, अल्जीरिया, गुयाना, कोरिया गणराज्य, सिएरा लियोन और स्लोवेनिया।
इन पांच देशों को संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद का अस्थायी सदस्य चुना गया है। देखिए, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में कुल पंद्रह सदस्य होते हैं, पांच स्थायी सदस्य होते हैं और दस अस्थायी सदस्य होते हैं। इन अस्थायी सदस्यों का कार्यकाल जो होता है वो दो वर्षों का होता है। यहाँ पर हमने पांच स्थायी सदस्यों की बात करी तो वो कौन-कौन हैं? चीन, फ्रांस, रूस, यूनाइटेड किंगडम और संयुक्त राज्य अमेरिका। ये वो पांच स्थायी सदस्य हैं। जो बचे हुए दस सदस्य हैं वो देखिए हर दो दो साल में चेंज होते रहते हैं। यहाँ पर हमने संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की बात करी तो देखिए 1945 में इसकी स्थापना की गई थी। ये संयुक्त राष्ट्र के छह प्रमुख अंगों में से एक हैं। ध्यान रखिएगा, हाल ही में पांच देशों को संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के अस्थायी सदस्य के रूप में चुना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पर हमारे 4 जून से लेकर 10 जून तक के सभी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर कंप्लीट होते हैं। I hope आपने वीडियो को ध्यान से देखा होगा। अगर आपको देखिए इस वीडियो का पीडीएफ डाउनलोड करना है तो आप crazy GK trick application download कर लीजिए, वहां से देखिए आपको इसका पीडीएफ मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स आज के बस इस वीडियो में इतना ही था। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और कमेंट करके जरूर बताइएगा कि वीडियो कैसा लगा। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए। मिलते हैं फ्रेंड्स अगले वीडियो में। Till then bye bye.